हांसी के बाबा बंदा सिंग बहादूर गुरु द्वारा में आज गुरु गोविन सिंग जी के लाडले वैं हिंदु धरम के लिए बलिदान देने वाले 4 सही जादो का बलिदान दीवस मनाया गया ये बलिदान दीवस 21 दिसंबर से 27 दिसंबर तक मनाया जा रहा गया जयात रही कि चमकोर सहीब की लडाई दिसंबर 1704 में लड़ी गई जिसमें साहिब जादा अजीत सिंग जी और साहिब जादा जुजार सिंग जो 18 और 14 वर्ष के थे दोनोंने 40 सिख योधाव को लेकर मुगल फोज के साथ चमकोर साहिब में लड़ाई लड़ी इस लड़ाई में उनको सहाधत पराप्त हुई चोटे साहिब जादे जुरावर सिंग जी और साहिब जादा फते सिंग जो की सिरफ 6 और 9 वर्ष के थे उनको तब दिवार में चुनवा दिया गया था जब उनकोंने इसलाम धरम कबूल करने से इनकार कर दिया इन सभी ने छोटी सी उम्र में की अपने प्राणों की बली अपने धरम को बचाने के लिए दे दी चार प्साहिजादे महां सक्षियतें थी जिनकोंने अपनी जान इसलिए वार दी जिससे ओरंग जेब और उसके अत्याचारी मंत्री के जुर्म से आम लोगों को पचाया जाज़के यह अपने दादा जी श्री गुरू तेक बहादूर सिंग साहिब जी और पिताश्री गुरू गोविन सिंग जी की तरके सच्चे रास्ते पर चले भारत वै दुनिया के इतियास में इनकी बहादूरी और बलीदान की कोई बराबरी नहीं मिलती इनकों ने बहादूर योद्धाव की तरके लड़ाई लड़ी और अपना नाम इतिखास के सुनखेरी अक्ष्रों में लिखवा दिया तो जाना आपने चार साहिब जादों के बारे में कितने महान थे अपने पिता और दादा की तरका जिन्होंने जान के परवाँ ना करते कुए अपने धरम के लिए बलीदान दे दिया आप देखते रहे हैं एंटी नेशनल ख़वर वही जो हो सही